सब्सक्राइब नव और प्रेस तब बेल आइकन चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा यूजी सी नेट ज्यारफ टीजी टी पीजी टी और हिंदी की समझत प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर है आज का वीडियो और आप से निवेदन है कि मेरे प्रिय साथी अपने घर में ही रहेंगे घर से बाहर नहीं निकलेंगे कोरोना को मात देंगे हम रहे तो जीवन हमारा सुरक्शीत रहेगा तो सुरू करते हैं पहला अपभ्रंस भासा के पर्थम महा कभी स्वयम्भू है अपभ्रंस भासा का पर्थम कड़वक बध रचना पउम चिरव है कडवक बद्ध क्या होती है कावक साथ चौपाईयों के बाद एक दोहा रखना ही कडवक बद्ध का लाता है तो अपबरंस का पर्थम कडवक बद्ध रचना क्या है पॉमचीरव जो लिखा किसके गया है स्वेमभू के द्वारा अपबरंस के पर्थम एतिहासिक बईयाकरण हेमचंद्र है इनकी रचना का नाम है हेमचंद्र सब्दा अनुसासन हिंदी के पर्थम कभी सरहपा है एवं इनका समय है नवी सदी हिंदी में दोहा चौपाई का सर्व पर्थम पर्योग सरहपा ने किया था हिंदी की पर्थम रचना स्रावकाचार है जो देवसेन के द्वारा लिखा गया है हिंदी साहित की पर्थम रचना पिर्थवी राजरासो है जिसमें संतावन खंड है और लिखा गया है चंदर बरदाई के द्वारा है हिंदी साहित का पर्थम काव्य पिर्थवी राज रासो है हिंदी काव्य में पर्थम बारा मासा बरण बिशल देव रासो में आता है कमेंट में करके बताए कि बिशल देव रासो किसी की रचना है किसी भारती भासा में रचीत इसलाम, धर्मा, उलंबी कभी की पर्थम रचना संदेश रासक है जो अब्दुलरहमान के द्वारा लिखा गया था अवहट का सरव पर्थम पर्योग विद्यापती ने किर्थ लता में किया है विद्यापति की ये रतना है किर्थ लता और किर्थी पता का हिंदी के सरव पर्थम गीतकार विद्यापति जी है हिंदी में सरव पर्थम मुकरियों की सुरुआत अमीर खुसरों ने किया था भक्ति के परवर्तक या आदे परवर्तक रामानुजाचार्य है हिंदी के पर्थम सूफी कभी असायत है सूफी प्रेमानेक्षां का पर्थम कभी हनसावली है जो असायत के दौरा लिखा गया है हिंदी का पर्थम बड़ा महा कभी हनसावली है हिंदी का पर्थम वक्रोक्ति कथातमक महा कभी पदमावत है हिंदी की आद कवित्री मीरा बाई है कृष्ण भक्ति काव्य का सबसे परसिद काव्य सूर सागर है जो सूर दास के द्वारा लिखा गया था चैनल को अधिक से अधिक सबस्क्राइब जरूर करें राम भक्ति का सबसे परसिद काव्य राम चरित्मानस है जो तुलसी दास जी के द्वारा लिखा गया था कमेंट बाक्स में कमेंट करके बताएं कि किस संबत में ये लिखा गया था यह राम चरित्मान अस सात कांडू में बिभक्त है भक्तिकाल को काबे का स्वाण्ड युग घोसित करने मौला पर्थम बिखति जार्ज गिरियरसन है जार्ज गिरियरसन के इतिहास गरंत का क्या नाम है कमेंट बाक्स में जरूर बताएं सर पर्थम सथसई परंपरा का आरम तूलसी सथसई से होता है अधिकांस किर्पा राम की हिट तरंगडी को मानते हैं सब्द का सर्व पर्थम पर्योग लोचन परसाद पांडे ने कुसुमन माला की भूमिका में किया था चायावाद की पर्थम किरिती जर्णा है जो 1918 में लिखा गया था जैसंकर परसाद जी के द्वारा सुकल अनुसार चायावाद का पर्थम परतिनीदी के भी सुमित्रा नंदन पंत हैं मुक्त चंद का पर्थम पर्योग करता निराला है जो जुही की कली में किये है निराला की पर्थम कविता जुही की कली 1916 इसमी में प्रकासित हुई परियोग वाद सब्द का पर्थम परियोग नंद दुलारे बाजपेई ने किया नई कविता का नाम दिया अग्यान देने अग्यान की पर्थम का विकृति भग्न दूत है जो 1933 इसभी में लिखा गया प्रेम चंद का पर्थम उपन्यास प्रेमा अर्थात दो सक्यों का विवा 1907 इसभी में हम कुर्रा वो हम सबाब का रूप में लिखा गया जो हिंदी रूप आंतरण प्रेमा के रूप में हुआ हिंदी का पर्थम उपन्यास परिक्षा गुरू लाला निवास दास्कृत है प्रेम चंद का मोल रूप से हिंदी में लिखित पर्थम उपन्यास काया कल्प है जो 1926 इस्वी में लिखा गया जैनेंद का पर्थम उपन्यास परक है जो 1929 इस्वी में लिखा गया इलाज चंदर जोसी का पर्थम उपन्यास ग्रेडा मही है जो 1929 सिस्भी में लिखा गया भगवती चरण बर्मा का पर्थम उपन्यास चित्रलेखा 1934 सिस्भी में लिखा गया अग्या का पर्थम उपन्यास सेखर एक जीवनी 1941 सिस्भी में लिखा गया रेडू का पर्थम उपन्यास मैला आचल 1994 में लिखा गया निर्भल मर्मा का पर्थम उपन्यास वे दिन 1964 में लिखा गया हिंदी की पर्थम मौलिक कहानी इंदू मती कि सुरीलाल गोस्वामी जी के द्वारा लिखा गया हिंदी की पर्थम कहानी लेखी का बंग महिला है जिनका नाम राजंदर बाला घोस है उनकी कहानी का नाम दुलाई वाली है परसाद की पर्थम कहानी गराम 1911 में इंदुर पत्रिका में परकासित हुई थी प्रेम चंद की पर्थम कहानी पंचमर में स्वर 1916 में प्रकासित हुई नेर्मल बर्मा का पर्थम कहानी संग्रह परिंदे उननाई सो साथ हिस्वी में प्रकासित हुआ कमलेस्वर का पर्थम कहानी संग्रह राजा निर्बंसिया 1967 इस भी में प्रकासित हुआ हिंदी का पर्थम मौलिक नाटक भारतेंदुने माना नहुस को जो लिखा गया था गोपाल चंदर के द्वारा पर्थम हिंदी का पर्थम अभिनित नाटक जान की मंगल है जो सितला परसाद खत्री के द्वारा लिखा गया था परसाद का पर्थम एतिहासिक नाटक राजसिरी है जो 1915 इस भी में लिखा गया था हिंदी का पर्थम एकांग की एक घूंट है जो परसाद के द्वारा लिखा गया था आचारे रामचंदर सुकल की पहली सद्धानतिक आलोचना करिती काप्वे में रहस्यवाद है रस भी बेचन को पहली बार मनोवे ज्यानी को आधार परदान किया रामचंदर सुकल ने अगर इसका पीडियाप चाहिए तो कमेंट बाक्स में कमेंट जरूर करें हिंदी में साधारिकरण के संबन्द में पहला चिंतोन रामचंदर सुकल का है साधारिकरण का पर्थम पर्योक करता भट नायक है हिंदी में पर्थम दलित आत्म हिंदी की पर्थम आत्मकता अर्दकता अनक है 1641 इसपी में बनार्सी दास जैन्दी को द्वारा लिखा गया था हिंदी में पर्थम जीवनी भक्त माल है जो पंदरे सो पचासी स्वी में नावा दास द्वारा लिखा गया है पर्थम मौलिक लेखिक जीवनी लेखा कार्तिक परसाद खत्री है मीरा भाई का जीवन चरीतर अठारे सो तिरासी इस भी है अहिल्या भाई का जीवन चरीतर 1889 हिंदी है हिंदी में पर्थम संसमरण हरियोद का संसमरण है जो बाल मुकुन गुप्त के द्वारा लिखा गया हिंदी में पर्थम रेखा चीतर पदम पराग है जो 1929 में पदम सिंग सर्मा द्वारा लिखा गया हिंदी में पर्थम यात्रा बिर्तांद लंदन यात्रा बिर्तांद है जो 1883 में स्रीमति हरी देवी जी के द्वारा लिखा गया हिंदी में पर्थम रिपर्तार्ज लच्मी पूरा है जो 1938 में सिवधान सिंग चौहान के द्वारा लिखा गया हिंदी गद्य काभी की पर्थम रचना साधना है जो राय कृष्ल के द्वारा लिखा गया हिंदी साहित इतिहास का पर्थम बेवस्थित गरंत हिंदी साहित का इतिहास है जो राम चंदर सुकल के द्वारा लिखा गया परंपरा की द्रिष्टी से रचित हिंदी साहित इतिहास का पर्थम गरंथ हिंदी साहित की भूमी का हजारी परसा दिवेदी ने लिखा है साहित इतिहास का पर्थम माक्सवादी गरंथ राम बिलास सर्मा है गरंतकार रामविला सर्मा है खड़ी बोली पद्य का पर्थम पर्योग करता अमीर खुसरो है खड़ी बोली की पर्थम गद्यरतना चंद चंद वरनन की महिमा गंग कभी के द्वारा लिखी गई थी खड़ी बोली में साहित सुरुप का सर परतम पर्यो किया रामपरसा निरंजनी ने भासा योग वसिष्ट में किसी भारतिय द्वारा देशी भासा में परकासी परतम पत्र संबाद कौम दी 1801 संबत में राजा राम मोहन राय के द्वारा है हिंदी की परतम पत्र उधन्द मारतंड है जो 30 मई 1826 भी कलकत्ता से परकासित होती थी सुर परतम हिंदी दैनिक पत्र समाचार सुधावर्सन 1854 में लिखा परकासित हुआ जिसके थेश चाम सुन्दर सेन हिंदी की परतम लगपत्र का नय पत्ते लच्मी कांत का है हिंदी में परकासित परतम घरतियंदु घरतावली है हिंदी के लिए परतम साहित अकाद Holly पुरसकार हिंतर इंगडी को माकल लाल चैदिरुवेदी 1955 इस्विक वी को दिया गया ग्यानपीट पुरसकार से नसम्मानित पर्थम हिंदी साहितकार सुमित्रा नंदनपंथ है 1968 में चिदंबरा के लिए दिया गया था ग्यानपीट पुरसकार से नसम्मानित पर्थम हिंदी महिला साहितकार महादेवी बर्मा है जिनको यामा पर 1982 इस भी में दिया गया था पर्थम ब्यास सम्मानित भारत के भासा परिवार और हिंदी के लिए डाक्टर राम बिला सर्मा 1991 है पर्थम विस्व हिंदी समेल अनाकपूर 1975 इस भी में हुआ था में हिंदी का स्वर पर्थम सिक्षर परारम कासी हिंदू विस्विद्याले में 1921 इस भी में हुआ कासी हिंदू विस्विद्याले के पर्थम विभागा अध्यक्ष स्याम सुंदर दास दे साहित अकादमी का पर्थम अध्यक्ष पंडी जोहलान नहरू थे हिंदी सायत परिषत का पर्थम अध्यक्ष पूरसुत्तम दास्तंडन थे सयंक्त राश्ट संग में हिंदी में भासर देने वाला पर्थम व्यक्ति अटल बिहारी बाजपेई थे जो 1997 इस भी में दिये थे हिंदी भासर का पर्थम बैग्यानी की तियास हिंदी भासर का इतियास है जो 1933 इसमी में धिरेंदर वर्मा जी के द्वारा लिखा गया था हिंदी का पाला स्वतंत्र मौलिक निवंद राजा भोज का सपना है जो राजा सिव परसाथ सितारे हिंद के द्वारा लिखा गया पराचींतम गद्य पद्य अर्थात चम्पू काब्य है राउल बेल जो रोडा कभी के द्वाला लिखा गया था बरज भासा गद्य की पर्थम रचना स्रिंगार रसमंडन है गोसाई बिठल नाजी के द्वरा लिखी गई थी आधुनिक खड़ी बोली हिंदी गद्य का जनक भारतिंदु जी है हिंदी की पहली बैग्यानी कहानी चंद्र लोग की आत्रा है प्लेस बैग पद्यत पर आधारित पर्थम कहानी उसने कहा था जो चंद्र धर सर्मा गुलेरी की है 1915 इसभी में लिखा गया था नौगीत परंपरा के सुत्रधार अग्या है आधार परवर्तक राज अंदर परसाथ सिंग है राम रख्षा अस्तरोत है जो रामा नंदर जी के दौरा लिखा जाता है चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब लाइक वाषियर करना ना भूले आपका अपना साथी हिंदी ग्यान गंगा धारा